हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? और आप सभी का बहुत स्वागत है आज के हमारे इस वीडियो में। आज ना हम लोग बात करने वाले हैं हेयर ऑयल के बारे में। आज हम लोग ऐसा आयुर्वेदिक हेयर ऑयल की रेसिपी जानने वाले हैं जो कि हेल्प करेगा अगर आप ना आपके बालों को स्मूथ, सिल्की, सॉफ्ट, स्ट्रॉन्ग बनाना चाहते हैं इसके लिए। तो चलिए जानते हैं इस आयुर्वेदिक तेल की रेसिपी के बारे में। उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको ये सारी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मिल सके। और हाँ, हो सके इतने लोगों तक प्लीज़ शेयर करिएगा इन वीडियो को भी। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे ना एक बड़ा सा पतीला लिया है, ठीक है। ये बड़ा सा पतीला आप चाहे तो आप वो लोखंड का पतीला आता है वो भी ले सकते हैं, जैसा आपको अच्छा लगे ऐसा एक टोप जैसा आप ले सकते हैं। इसके अंदर हमने डाली है ये मेथी के दाने, फेनुग्रीक सीड जैसे कहा जाता है या मेथी के दाने कहा जाता है। हमने ऐसी तीन बड़े चम्मच मेथी के दाने डाले हैं। इसके बाद में हमने यहाँ पे डाले हैं जासवंत के पत्ते, जिसे कि हिबिस्कस फ्लावर भी कहा जाता है। उसके हमने ना जो ग्रीन वाला जो उसका ऊपर का डंडा होता है वो सब निकाल दिया है और फ्लावर्स को हम अलग-अलग करके डालते जा रहे हैं। ये देखिए, ऐसे ही हमने ना छः से सात कलियां जो फ्लावर्स की होती है, कलियां नहीं बोल सकते, छः से सात जो आपके फ्लावर्स होते हैं ना, वो मैंने यहाँ पे इसके अंदर डाला हुआ है। आप भी ऐसे ही अपने हिसाब से जो हिबिस्कस फ्लावर्स आपको जितने चाहिए आप उतने डाल सकते हैं इसके अंदर। इसमें ना मैं बहुत सारी अलग-अलग रेसिपीज़ बताने वाली हूँ, मतलब बहुत सारी चीज़ें डालने वाली हूँ इसके अंदर। बट आपके पास जो भी जैसा भी जितना भी हो ना, उस हिसाब से आप अपने हिसाब से आपकी वेरिएशंस कर सकते हैं। ओके, ये हमने देखिए हिबिस्कस जो फ्लावर्स डाले। इसके बाद हम यहाँ पे डालने वाले हिबिस्कस के लीफ होते हैं जो अभी इन्हीं जासवंत के फूल के जो पत्ते होते हैं ना, इन्हें ही हम यहाँ पे डालने वाले हैं। मैंने इनको क्या किया है, मैंने इनको यहाँ पे बीच-बीच में थोड़ा तोड़ दिया है, ठीक है, तोड़ तोड़ के ऐसे ही डाल दिया ताकि वो अब्जॉर्ब हो सके ऑयल के अंदर। अक्खा अक्खा डालेंगे तो क्या होगा, ये अब्जॉर्ब नहीं होंगे, इसलिए हम यहाँ पे, मैंने यहाँ पे दस से बारह पत्ते डाले हैं, आप अपने हिसाब से यहाँ पे डाल सकते हैं। इसके बाद अब हम डालने वाले हैं यहाँ पे, अब हमने यहाँ पे ना तुलसी डाली हुई है। देखिए हमारे गार्डन में तो मेरे पास बहुत सारी तुलसी थी, इसलिए मैंने यहाँ पे लेके डाल दी है। मैंने आखिर फुल स्टेम के साथ डाली है, पत्ते नहीं निकाले हैं। आप भी पूरी तुलसी डाल सकते हैं, इसमें बी भी है और जो तुलसी आखिर पूरी लीव्स और स्टेम दोनों भी है इसके, आप वैसे ही पूरे डाल सकते हैं। ये तुलसी क्या करेगी ना, ये तुलसी आपको जो है ना, अभी देखिए किसी किसी को ना लोगों को डैंड्रफ होते हैं बाल में, या अगर आपको एलोपेशिया की प्रॉब्लम होगी ना, उसे दूर करने के लिए हेल्प करेगी। तुलसी में जो एंटीसेप्टिक एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज होती है वो यहाँ पे हेल्प करेगी। तो मैंने यहाँ पे बहुत सारी तुलसी डाली हुई है, आप भी अपने हिसाब से बहुत सारी तुलसी इसमें डालिएगा। अभी इसके बाद हम यहाँ पर ना ये तुलसी जो हमने डाली है, इसके बाद हम यहाँ पर डालने वाले हैं कड़ी पत्ते, जो हमारे करी लीव्स होते हैं, ये अब हम डालने वाले हैं इसके अंदर। ओके, देखिए मैंने इतने से ही दिखाया क्योंकि तभी मेरे पास इतने ही थे, पर मैंने उसके बाद भी और बहुत सारे करी लीव्स इसमें डाले हैं। करी लीव्स जो कि है ना बहुत ही अच्छे माने जाते हैं हमारी हेयर ग्रोथ के लिए, तो आप भी इसमें अच्छे बहुत सारे करी पत्ते, जो सिर्फ पत्ते निकालिएगा उसमें स्टेम मत डालिएगा उसका, तो आप भी ऐसे ही बहुत सारे कड़ी पत्ते डाल सकते हैं। मैंने सिर्फ तीन चार इसमें दिखाए हुए हैं, बट उसके बाद भी मैंने जब मेरा हो गया था ना तभी बना के मैंने वीडियो शूट करके फिर मैं बाद में नए लेके आई थी और मैंने उसमें और भी कड़ी पत्ते डाले हैं। तो आप भी और कड़ी पत्ते इसमें डालिएगा प्लीज़, ठीक है। कड़ी पत्ते अच्छे से डालिएगा क्योंकि बहुत ज़रूरी होते हैं कड़ी पत्ते बालों के लिए। इसके बाद अब हम यहाँ पे लेने वाले हैं एलोवेरा। आप भी ऐसे ही ना देखिए, मैंने दो से तीन एलोवेरास जो है ना, बड़ी बड़ी एलोवेरास को काट के मैंने पहले तो सबसे पहले आपको काम करना है, आपको इसे ना तोड़ना है। तोड़ने के बाद आप इसे अच्छे से धोइए और धोने के बाद ना आप इसे एक सीधी स्ट्रेट एक ऐसी लाइन के समान आप ना इसे खड़ा कर दीजिएगा, ताकि उसमें से जो येलो येलो सब्सटेंस निकलता है ना जो, या येलो लिक्विड निकलता है जो, उसे पहले निकलने दीजिएगा। आधा घंटा आप उसे वैसे ही खड़े रहने दीजिए, फिर उसे वापस वॉश कर दीजिएगा और उसे काट लीजिएगा आप, जैसे मैंने अभी काट के मैं यहाँ पे डाल रही हूँ। सूख के काट सोख लीजिए उसे और फिर अच्छे से काट लीजिएगा। अभी उसका येलो लिक्विड निकालना बहुत ज़रूरी होता है, वरना वो येलो लिक्विड क्या होता है, वो पॉइजन जैसा होता है, तो वो आपकी जो बालों के लिए अच्छा नहीं माना जाएगा। तो उसके लिए सबसे पहले आपको वो येलो लिक्विड निकालना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। देखिए मैंने यहाँ पे तीन आखी बड़ी कलियां जो है इसमें डाल दी है। इसके बाद ना मेरे पास ना लैवेंडर था, लैवेंडर के सूखे हुए फ्लावर्स है, मैंने वो भी डाले हैं। मैंने वही कहा आपको कि आपके पास जो जो सामान हो ना आप वैसा वही चीज़ें डालें। मेरे पास यहाँ पे लैवेंडर्स थे, बहुत सारे फ्लावर्स थे मेरे पास, तो मैंने यहाँ पे सूखे लैवेंडर की पत्तियाँ डाली हुई है। ठीक है, आपके पास जो हो जैसा हो वही चीज़ें डालें। अगर आप चाहते हैं तो आप हमारे पास से ये सब खरीद भी सकेंगे, ठीक है। आप बाद में पूरा ऑयल भी खरीद सकते हैं हमारे पास से, उसकी डिटेल मैं आपको लास्ट में दूंगी। यहाँ पे मैंने और तो ऐड किया है यहाँ पे रोज़ पेटल्स। अभी मुझे ना फ्रेश रोज़ पेटल्स नहीं मिल रहे थे, तो मेरे पास ड्राई रोज़ पेटल है वो मैंने डाल दिए। अगर आपको फ्रेश रोज़ पेटल्स मिलते हैं तो आप यहाँ पे ना फ्रेश रोज़ के लीव्स भी डाल सकते हैं, सॉरी रोज़ फ्लावर्स भी आप डाल सकते हैं। ओके, रोज़ के पत्ते आप यहाँ पे मस्त पैकी अच्छे से रोज़ डालिएगा। रोज़ क्या करेगा, ये ना आपके सर को ठंडा करने के लिए हेल्प करेगा। फिर मैंने इसमें और तो नीलगिरी भी डाली हुई है, जिसे इक्विलिप्टस कहा जाता है, ये भी हमारी हेयर ग्रोथ के लिए बहुत अच्छा माना जाता है। ठीक है, आप ये भी डाल सकते हैं इसके अंदर। मैंने इसमें एक से दो स्पून जो मैंने सुखाए हुए सन ड्राई किया है, मैंने ऐसे एक्चुअली सन ड्राई किए हुए ये फ्लावर्स है, सन ड्राई किए हुए है जो लीफ है ये, ठीक है। तो सन ड्राई किया हुआ मतलब इसमें विटामिन डी भी आपके सर को बहुत अच्छी मात्रा में मिलेगा। इसके बाद मैं यहाँ पे आंवला पाउडर डाल रही हूँ। अगर आपको अक्खा आंवला, होल आंवला मिल रहा है तो आप उसे काट के डालिएगा, वरना आप यहाँ पे मेरी तरह आंवला पाउडर भी डाल सकते हैं। मुझे जो होल आंवला ना ये सीज़न में अभी नहीं मिल रहा था, तो मैंने यहाँ पे जो है ना आंवला पाउडर डाला है। अगर आपको आंवला, होल आंवला मिलता है जो कि विटामिन सी से भरपूर होता है और हमारे बालों के लिए सबसे बेस्ट माना जाता है, तो आप इसमें होल आंवला भी डाल सकते हैं, ठीक है। इसमें बड़ी मैंने तीन चम्मच जितना, यहाँ पे बड़ी चम्मच नहीं मिली इसलिए मैंने छोटी चम्मच से डाला, तीन चम्मच जितना आंवला पाउडर और यहाँ पे मैंने दो से तीन चम्मच जितना ना नीम का पाउडर डाला है। नीम पाउडर वापस अगर आपको डैंड्रफ हो गया है उसे दूर करने के लिए हेल्प करेगा। डैंड्रफ के लिए सबसे अच्छा माना जाता है नीम पाउडर। और वैसे भी ना ये आपको एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज ही देगा। जो भी है, अगर आपको नहीं भी है डैंड्रफ तो भी आप इसे ज़रूर डालिएगा। इसके बाद मैंने यहाँ पे कलौंजी का तेल ऐड किया है इसके अंदर। आप भी कलौंजी का तेल ऐड कर सकते हैं। इसके अंदर अच्छी मात्रा में, मतलब एक छोटी सी बोतल कलौंजी का तेल डाल दिया है। इसके बाद यहाँ पर मैं ऐड कर रही हूँ जोजोबा ऑयल को। मैंने एक छोटी समथिंग सिक्सटी या सेवेंटी एम एल की बोतल है ये, ये मैंने इसके अंदर जोजोबा ऑयल की भी डाल दी है। जोजोबा ऑयल भी बहुत अच्छा माना जाता है हमारे हेयर के लिए, हमारी हेयर्स को जो है ना, हमारी स्कैल्प को एक्चुअली स्मूथ रखने के लिए, सॉफ्ट रखने के लिए उसको हेल्प करता है। तो यहाँ पे हमने और जोजोबा ऑयल डाल दिया। अभी मैंने इसके अंदर डाला है एक लीटर नारियल का तेल। आप कौन सा तेल लेंगे? आप लेंगे फिजिकली रिफाइंड मिले तो वो, वर्जिन कोकोनट ऑयल आप लेना चाहते हैं तो वो लीजिए आप, ठीक है। मैंने यहाँ पे ना एडिबल प्रकार का लिया जो कि अच्छी क्वालिटी का हो जाता है, हम वो भी यूज़ कर सकते हैं। आपको जैसा अच्छा कोकोनट ऑयल मिलता है आप वो इसमें एक लीटर कोकोनट ऑयल डाल दीजिएगा, प्रॉपर एक लीटर डाल दीजिएगा। और अभी इसे ना हम अभी के अभी उकाड़ने वाले नहीं हैं, अभी के अभी हम यहाँ पे इसे बॉईल नहीं करने वाले हैं। अभी हम क्या करेंगे, इसे ना अच्छे से 24 आवर्स के लिए हमने ऑयल डाल दिया, अभी हम इसे ढक देंगे प्रॉपरली और 24 आवर्स के लिए ना हम इसे इसमें अब्जॉर्ब होने देंगे, इसमें सोखने देंगे। ये 24 आवर्स में इसको मतलब क्या बोलते हैं, ये जो सारी जो चीज़ें हमने डाली है ना ये अंदर सोक हो जाए ऐसा हम करेंगे। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, अभी हमने ऑयल डाल दिया है, अभी हम एक चम्मच लेंगे और एक चम्मच से ना इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। प्रॉपर आप इसे अच्छे से मिक्स करिए। इसके बाद हम इसे ढक कर 24 घंटे के लिए एक जगह के ऊपर छोड़ देंगे, ठीक है। 24 घंटे जितना आप इसे एक जगह पे ऊपर छोड़ दीजिए ताकि वो आराम से पूरा अब्जॉर्ब हो जाए ऑयल के अंदर, ऑयल पूरा ऊपर आ जाए इसके ऊपर अच्छे से, ठीक है। और ये जो तेल का जो कलर है ना ये भी चेंज हो जाएगा। आप देखिएगा 24 घंटे बाद कि उसका कलर भी ना आपको थोड़ा डिफरेंट लगेगा, क्योंकि हमने इतनी सारी चीज़ें डाली है उसके अंदर, बराबर है। तो पूरा प्रॉपर 24 घंटे के बाद हम इसे जो है ना निकाल के फिर बॉईल करने रखेंगे। और अभी इतनी रेसिपी ख़त्म नहीं हुई है, अभी भी इसमें हम बहुत सारी चीज़ें और डालने वाले हैं, तो ज़रा रुकिए, इतना जल्दी भाग मत जाइएगा वीडियो हाफ छोड़ के। तो ये देखिए हमने ये 24 घंटे के लिए रख दिया है। आप देख सकते हैं कि जो मोस्टली चीज़ें ना ये सब जो है ना अब्जॉर्ब हो चुका है ऑयल के अंदर। पूरा ऑयल देखिए, ऑयल का कलर भी फुल चेंज हो गया है पूरा।
अभी ये जो ऑयल है ना, इसे हम क्या करेंगे, इसे हम करने वाले हैं बॉईल, इसे हम करने वाले उबालने वाले हैं इसे हम अच्छे से। तो अभी चलिए लेते हैं, इसको गैस के ऊपर रखते हैं। मैंने यहाँ पे जो है इंडक्शन के ऊपर रखा है, आप इसे गैस के ऊपर भी रख सकते हैं। हम इसे ना जो मीडियम आंच पे रखेंगे, ज़्यादा फास्ट भी नहीं, ज़्यादा स्लो भी नहीं, और इसे पूरा टाइम आपको चलाते रहना है, ठीक है, ताकि वो नीचे जल ना जाए। ये देखिए आप कलर देखिए कितना अच्छा दिख रहा है ऑयल का। हम इसे प्रॉपरली जो है 45 मिनट्स के लिए चलाते चलाते इसे हम अच्छे से बनाएंगे। इसके बाद ना हम इसमें जो है ना, ये अभी जब हमारा पूरा बन जाएगा, बराबर है, इसे हम छानने वाले हैं, अभी बहुत चीज़ें करने वाले हैं। इसके बाद ना हम इसमें पूरा ठंडा होने के बाद और ESSENTIAL OILS भी डालने वाले हैं। कि देखिए मेरी हो चुकी है अभी 45 मिनट्स के आसपास, मैंने इसे बहुत देर तक अच्छे से उबाल दिया है, मीडियम आंच पे अच्छे से इसको उबाल दिया है। अभी देखिए चलिए क्या करना है इसका, अभी हम और थोड़ा आगे देखते हैं। अब ये हमने गैस को यहाँ पर ना बंद कर दिया। अब देखिए मैंने बहुत देर तक अच्छे से उबाल दिया, आप देख रहे हैं सब चीज़ें अलग-अलग हो चुकी है। ओके, हमने इसे अच्छे से उबाल दिया है प्रॉपरली 45 मिनट्स के लिए। अब हम क्या करेंगे, अब हम इसे रहने देंगे थोड़ी देर, थोड़ी देर इसे ठंडा होने देंगे। अभी गैस बंद करके इसे अच्छे से ठंडा होने देंगे हम थोड़ी देर। अभी इसके बाद देखिए मैंने यहाँ पे ना एक छन्नी ली है बड़ी सी, जूसर वाली जो छन्नी होती है वो, उसके नीचे एक बड़ा सा पतीला डाला, नीचे पतीला रखा हुआ है और ऊपर हम ना एक ऐसा मसलिन क्लॉथ लेंगे, जो एक प्रॉपर पतला सा कॉटन का कपड़ा जो बोल सकते हैं ना, वो लेंगे और हम यहाँ पे अभी इसे छानेंगे, ठीक है। अच्छे से धीरे धीरे इसे प्रॉपरली छानिएगा आप ऑयल को, ठीक है। देखिए हम ऐसे पूरा प्रॉपरली छान रहे हैं, आप भी ऐसे ही छान लीजिए पूरे तेल को अच्छे से। बाद में उसको ना ये भी मसल भी लीजिएगा प्रॉपरली, ताकि तेल जो है एक्स्ट्रा वो निकल जाए। ये देखिए हमारा पूरा जो ऑयल है ये ठंडा होकर हमने रख दिया है। अभी यहाँ पे हमारा ऑयल पूरा ऑयल होके हमने दो घंटे अभी उसको पूरा रेस्ट कर दिया है निकाल के, इतना सही सा ऑयल हो गया है हमारा। अभी हम इसमें ना जो भी पूरा ठंडा हो चुका है तो अभी हम इसमें ESSENTIAL OILS डालेंगे। ESSENTIAL OILS कभी भी ना गरम गरम इस पर हम नहीं डालने वाले। तो ये हमारा सबसे पहला रोजमेरी ESSENTIAL OIL हमने यहाँ पे ऐड किया। क्या किया हमने, रोजमेरी ESSENTIAL OIL प्रॉपरली यहाँ पे हम ऐड कर चुके हैं। मैंने यहाँ पे 10 से 15 ड्रॉप्स रोजमेरी ESSENTIAL OIL के डाले हैं, जो कि बालों के लिए बहुत ही अच्छा माना जाता है। इसमें हम और तो और ना हम ऐड करने वाले हैं अभी हमारा जो बनाया हुआ है हेयर फॉल ESSENTIAL OIL जो है हमारा ब्लेंड है जो, ठीक है, हेयर फॉल का ब्लेंड, इसे अभी हम यहाँ पे डालने वाले हैं। इसमें ना 15 से 20 प्रकार के ना अलग-अलग ESSENTIAL OILS है, अलग-अलग प्रमाण में डाले हुए हैं। मैं इसकी 1 से 2 बॉटल यहाँ पे अभी ऐड करने वाली हूँ इस ऑयल के अंदर। आपके पास मैंने पहले ही कहा है कि आपके पास जितनी चीज़ें हैं आप उतना ही ऐड कीजिए। मुझे ना मेरे हार एक्चुअली ना मेरे खुद के बाल अभी ना बीच में बहुत झड़ रहे थे, तो मैंने लास्ट 2 टाइम से ना मैं ये ऑयल ट्राई कर रही हूँ अभी और मुझे बहुत इसके अच्छे रिजल्ट्स मिल रहे हैं। तो मैं हमेशा इसलिए ना मैं हेयर ऑयल मेरा ब्लेंड जो है हमारा हेयर फॉल ब्लेंड ये इसमें ऐड करती ही हूँ ऑयल के अंदर, क्योंकि वो बालों को बहुत ही स्ट्रॉन्ग करने के लिए हेल्प करता है। तो हमने यहाँ पे दो बॉटल डाली हुई है हेयर फॉल ब्लेंड की। दो बॉटल ऐसे दस दस बीस एम एल का हमने हेयर फॉल ब्लेंड डाला है इसके अंदर। अभी इसे प्रॉपरली हम मिक्स करेंगे और ये क्या हमारा, ये हो गया हमारा हेयर ऑयल रेडी। अगर आप चाहते हैं, आप इसे ख़रीदना चाहते हैं, आप बनाना नहीं चाहते हैं, तो आपको हमारी कॉन्टैक्ट डिटेल्स पता है, आप वहाँ पे मैसेज कीजिए और अपने लिए आप ये मंगवा सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much everyone. ऐसे ही छोटे छोटे वीडियोस के लिए और यूज़फुल वीडियोस के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और इस वीडियो को ज़रूर लाइक लाइक और शेयर कीजिएगा। Thank you.